गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, f.s.inter college दुनिया बरेली की ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत है। हम लोग पढ़ रहे हैं कक्षा बारह की रसायन विज्ञान, चैप्टर है ठोस अवस्था, और इससे संबंधित हम करने वाले हैं कुछ आंकिक प्रश्न। तो मैंने एनसीईआरटी बुक से आपके लिए बहुत अच्छा सा नोट्स बनाया है, जिसमें मैंने क्वेश्चन लिख लिए हैं और वो क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, और ये नोट्स आपको पीडीएफ के रूप में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आइए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो मैंने नोट्स में लिख रखे हैं। तो पहला क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए, आप चाहे तो लिखते रहिएगा। एक यौगिक एक्स और वाई तत्वों से मिलकर बना है। कौन कौन से तत्वों से प्यारे बच्चों? एक्स और वाई तत्वों से मिलकर बना है। ठीक है, आगे पढ़ते हैं। इसकी घनीय संरचना में परमाणु एक्स घन के कोनों पर व फलकों पर है। जो एक्स है वो कहाँ पर है? कॉर्नर पे लगा है और फेस पर भी लगा है। ठीक है प्यारे बच्चों, जबकि वाई परमाणु किनारों व घन के केंद्र पर है। मतलब कहाँ कहाँ लगा है? ये एज पर लगा है और घन के केंद्र अर्थात बॉडी के सेंटर पे भी लगा है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो हमें क्या करना है? तो हमें यौगिक का अणुसूत्र फाइंड आउट करना है। वेरी सिंपल सवाल है, है ना। तो देखो कॉर्नर कितने होते हैं किसी घर में? आठ कॉर्नर होते हैं। कंट्रीब्यूशन कितना होता है? One by eight. Positive times face कितने होते हैं? सिक्स। कंट्रीब्यूशन वन बाई टू, ये तो होता है ना। चलो सॉल्व करते हैं। तो ये आ जाएगा एक प्लस यहाँ आ जाएगा थ्री आ जाएगा ना प्यारे बच्चों, यहाँ लिख देंगे थ्री, यहाँ कितना आ गया फोर। ठीक है ना, टोटल वैल्यू कितनी आ गई फोर। इधर देखते हैं एड्स कितनी होती हैं, बारह एड्स होती हैं। ठीक है ना, और कंट्रीब्यूशन कितना होता है one by four. Positive times body के सेंटर कितने होते हैं, एक कंट्रीब्यूशन वन, तो ये हो जाएगा, ये जाएगा three plus one equal to four, अर्थात हमारे यहाँ पे फोर वैल्यू आ गई और यहाँ पे भी फोर वैल्यू आ गई। तो देखते हैं यौगिक का अणुसूत्र। अतः यौगिक का अणुसूत्र, यौगिक का जो सूत्र हो जाएगा प्यारे बच्चों वो हो जाएगा X four and Y four. इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं या करके एक्स वाई, ये हो गया यौगिक का। बच्चों आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नोट्स में अगला क्वेश्चन लिखा है, एक घन संरचना में जिसमें एक्स परमाणु कॉर्नर पर, वाई परमाणु सेंटर पर, जबकि ओ एज पर है। ठीक है प्यारे बच्चों, एक क्यूब है जिसमें तीन तत्व हैं एक्स वाई एंड जेड। ठीक है प्यारे बच्चों, तो इसमें जो एक्स है वो कहाँ लगा है? कॉर्नर पर। ठीक है, और वाई कहाँ है? सेंटर पर, और वाई सेंटर पर, ओ क्या है? एज पर है।
ये एट्स पर लगा है। ठीक है प्यारे बच्चों, ये ओ है, क्वेश्चन में क्या है, ये ओ दिया है, ओ, ओ कहाँ लगा है, एट्स पर लगा है। तो यौगिक का अणुसूत्र क्या होगा? ठीक है प्यारे बच्चों, देखते हैं। खैर कॉर्नर होते हैं आठ, contribution one by eight equal to one. यहाँ सेंटर कितने होते हैं, वन, कंट्रीब्यूशन वन बाई वन, ठीक है, ये आ जाएगा उत्तर वन आ जाएगा। और यहाँ पे एट कितनी होती है, बारह, कंट्रीब्यूशन वन बाई फोर, यहाँ कितना आ जाएगा, चार तीन बारह, तो आ गया यहाँ पर तीन। तो अर्थात यहाँ पर जो यौगिक का अणुसूत्र हो गया, अर्थात यौगिक का अणुसूत्र, जो यौगिक का अणुसूत्र हो गया प्यारे बच्चों, वो हो गया X one Y one and O three, या इसको हम लिख सकते हैं एक्स वाई ओ थ्री। ये हो गया यौगिक का अणुसूत्र। तो आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
आइए बच्चों, प्यारे बच्चों।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक घन में एक परमाणु ए छह कोनों पर, बी चार फेस पर हैं, तो यौगिक का अणुसूत्र क्या होगा? ठीक है प्यारे बच्चों, तो यहाँ दो टाइप के परमाणु दिए हैं, ए एंड बी। तो जो ए है वो कहाँ लगा है, सिक्स कॉर्नर पर, सिक्स कॉर्नर पर लगा है, और ये लगा है फोर फेस पर लगा है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो देखते हैं इसका सोल्यूशन कैसे होगा। तो सिक्स, ठीक है, और कॉर्नर कितने हो, कॉर्नर दिए हैं सिक्स, कंट्रीब्यूशन क्या होता है इसका वन बाई एट है ना। तो इसको जब सॉल्व कर लेते हैं, दो तीन छः और दो चौक आठ, तो ये आगे थ्री बाई फोर। यहाँ देखते हैं, यहाँ पे फोर फेस दिए हैं, कंट्रीब्यूशन वन बाई टू होता है फेस का, तो ये हो जाएंगे दो से कट जाएगा तो आ जाएगा यहाँ पर दो। ठीक है प्यारे बच्चों, तो देखते हैं यौगिक का अणुसूत्र क्या होगा। अर्थात जो यौगिक का अणुसूत्र होगा, यौगिक का अणुसूत्र, जो यौगिक का अणुसूत्र हो जाएगा प्यारे बच्चों, वो हो जाएगा A three by four and B two. ठीक है, तो इसको हम अच्छे रूप में लिखना चाहें तो इस टाइप से भी लिख सकते हैं, यहाँ फोर से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हो जाएगा ए थ्री वी एट। ये हो गया यौगिक का अणुसूत्र। तो प्यारे बच्चों, ये मैंने जो शॉर्टकट टेक्निक से आपको ये सवाल करना सिखाया है, आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।